हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ए के आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Medical Dost। दोस्तों, आज के वीडियो में एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खे के बारे में आपको जानकारी देंगे और वो नुस्खा आप घर पर आसानी से बनाकर अपनी यौन दुर्बलता को बहुत ही आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम खर्चों में और कोई भी बॉडी पे साइड इफ़ेक्ट नहीं होता इस नुस्खे का। तो दोस्तों, वो नुस्खा है कामदेव चूर्ण बनाना। आज के वीडियो में हम सिखाएंगे कि आप घर पे कामदेव चूर्ण कैसे बना सकते हैं, साथ ही कामदेव चूर्ण बनाने के लिए कौन-कौन सी सामग्री लगती है, साथ ही कामदेव चूर्ण के फ़ायदे क्या होते हैं, ये सारी बातें आज के वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, मैं बता दूं, अभी जो है सभी लोग यौन दुर्बलता से काफ़ी परेशान हैं। अगर देखा जाए तो 100 लोगों में जो है 70 लोग यौन दुर्बलता से काफ़ी परेशान रहते हैं। दोस्तों, मैं बता दूं, यौन दुर्बलता होने की वजह से वो उनका जो शादीशुदा ज़िंदगी है सही तरीके से नहीं बीतता। आए दिन पत्नी के बीच में झगड़ा होता है, साथ ही जब भी वो यौन क्रिया बनाते हैं तो हर बार पत्नी को अधूरा छोड़ देते हैं, जिससे दोनों के बीच में आए दिन झगड़ा बंद होता रहता है और कई बार शादीशुदा ज़िंदगी भी टूट जाता है। तो दोस्तों, अगर आप सोचते हैं कि आपकी शादीशुदा ज़िंदगी सही बीते, हर बार आप अपनी पत्नी को खुश कर सकें और साथ ही आपकी शादीशुदा लाइफ लंबे समय तक चले रहे चलती रहे, तो आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा अंत तक देखें, क्योंकि आपके इन तरह की सारी समस्याओं का इलाज लेकर आया हूं इस वीडियो में। दोस्तों, कामदेव चूर्ण, जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि ये काम वेशना की को बढ़ाता है, आपके आपके शरीर में ताकत को काफ़ी बढ़ा देता है। अगर आपके शरीर में कितनी भी कमजोरी है, कितने लंबे समय से भी कमजोरी है, तो ये जो आयुर्वेदिक जो नुस्खा है इसके इस्तेमाल करने से आपके इन तरह की सारी समस्याएं ठीक हो जाती हैं। सबसे बड़ी बात कि आपको इस नुस्खे को कहीं से ख़रीदना नहीं है, घर पर बनाया है, बनाना है, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। दोस्तों, मैं बता दूं, अभी जो लाइफ स्टाइल काफ़ी ख़राब हो गया है लोगों का, लोग बहुत ज़्यादा लेज़ी हो गए हैं और अच्छे फूड का इस्तेमाल नहीं करते। वो जो भी फूड इस्तेमाल करते हैं जो उनके शरीर को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, उनके शरीर को अंदर से खोखला करते चला जाता है। आए दिन लोगों के अंदर शुगर है, बीपी है हार्ट प्रॉब्लम है, किडनी डिजीज़ है, लीवर डिजीज़ है, इस तरह की समस्याएँ गलत खान पान की वजह से और गलत दिनचर्या की वजह से लोगों के अंदर काफ़ी ज़्यादा समा गया है। तो अगर आप अपनी गलत खान पान और गलत दिनचर्या को सुधार लेते हैं तो दोस्तों मैं बता दूं, आपको कोई दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपका शरीर खुद ब खुद स्वस्थ और हेल्दी रहता है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कामदेव चूर्ण के फायदे के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले ये आपके वीर्य के पतलापन की समस्या को दूर करता है, यानी कि अगर आपका वीर्य बिल्कुल पानी की तरह पतला हो गया है और आपने बहुत से मेडिसिन इस्तेमाल कर लिया लेकिन आपको फ़ायदा नहीं मिल रहा है, तो सिर्फ आप कामदेव चूर्ण बनाकर घर पर इस्तेमाल करें। इससे आपके वीर्य का पतलापन दूर होता है, वीर्य गाढ़ा होता है, sparm count बढ़ता है, साथ ही वीर्य की गुणवत्ता पहले से काफ़ी अच्छा हो जाता है। दोस्तों मैं एक उदाहरण देना चाहूँगा कि शीघ्र पतन की समस्या अभी लोगों में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। वो क्यों मिल रही है? वीर्य के पतलेपन की वजह से। अगर दोस्तों आप शहद को अगर गिलास में डाल देते हैं और उसे उल्टा करते हैं तो वो शहद धीरे धीरे गिरता है। वहीं गिलास में अगर आप पानी भर देते हैं, अगर उसे उल्टा करते हैं तो फ़ौरन सारा पानी गिर जाता है। तो यही मेथड काम करता है वीर्य के पतलेपन अगर जिन लोगों को हो तो होती है तो इन तरह की समस्याएं उन्हें देखने को मिलती है, यानी कि उनकी टाइमिंग बिल्कुल जीरो हो जाती है, उन्हें जल्दी ही शीघ्र पतन हो जाता है, जिससे दोनों तरफ जैसे कि संतुष्टि का आभास नहीं हो पाता। दूसरे फायदे की बात करें तो इससे धातु की कमजोरी दूर होती है। जो लोग ये शिकायत करते हैं कि उनकी धातु बहुत ही कमज़ोर है उनका, और पेशाब करते हैं तो चिपचिपा कतरा निकलता है, फ़ोन से बात करते हैं तब भी उनको चिपचिपा कतरा का एहसास होता है, और कोई भी आ, किसी को देख लेते हैं तो फ़ौरन उनका प्राइवेट पार्ट से पानी निकलने लगता है। तो ये आपके धातु की कमजोरी को दूर करता है। तीसरे फ़ायदे की बात करें तो ये आपके स्वप्न दोष की समस्या को दूर करता है। अभी दोस्तों मैं बता दूं, सौ में सत्तर लोग ऐसे मिलेंगे जिन्हें स्वप्न दोष की समस्या काफ़ी ज़्यादा लंबे समय से है और वो तरह तरह के मेडिसिन इस्तेमाल कर लिए हैं, लेकिन स्वप्न दोष की समस्या यानी कि नाइट फॉल की समस्या ठीक नहीं हो रही है। दोस्तों नाइट फॉल की समस्या लोगों के अंदर अभी काफ़ी ज़्यादा है, ज़्यादा गलत खान पान की वजह से या गलत दिनचर्या की वजह से या फिर ज़्यादा मोबाइल चलाने की वजह से ये समस्याएं आ रही हैं, या फिर ज़्यादा स्मोकिंग करना या देर रात तक जगना, ये स्वप्न दोष को कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। स्वप्न दोष अगर आपको बार बार होता है तो इससे आपकी शरीर बिल्कुल खोखली हो जाती है, आप अंदर से कमज़ोर हो जाते हैं और धीरे धीरे आपका मन भी कमज़ोर हो जाता है और आपकी इम्यूनिटी पावर भी कमज़ोर हो जाती है, जिससे आपके गाल जो है अंदर की तरफ धंसने लगते हैं, वज़न तेज़ी से घटने लगता है और शरीर हड्डियों का ढांचा दिखने लगता है। तो स्वप्न दोष की समस्या भी ये नुस्खा दूर करता है। साथ ही चौथे फ़ायदे की बात करें तो शीघ्र पतन, यानी कि जिन लोगों की टाइमिंग बिल्कुल ज़ीरो है, एक दो मिनट में काम खत्म हो जाता है, तो इसकी इस कामदेव चूर्ण के इस्तेमाल से उनकी शीघ्र पतन की समस्या जो है जड़ से ख़त्म हो जाती है। उनकी टाइमिंग 40 से 45 मिनट हो जाती है और वो अपने पार्टनर को भी अच्छी तरह से सेटिस्फाइड कर पाते हैं हर बार। पांचवें फ़ायदे की बात करें तो लिंग में कठोरता बना रहता है लंबे समय तक। अगर आपके प्राइवेट पार्ट में कठोरता की काफ़ी कमी आ गई है तो आप बनाएं इस कामदेव चूर्ण को घर पर और आप देखेंगे कि आपके प्राइवेट पार्ट में कठोरता काफ़ी लंबे समय तक रहेगा, जिससे आप हर बार अच्छी तरह से प्रदर्शन कर पाएंगे बेड पर। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए उस नुस्खे के बारे में आपको बता देते हैं, कैसे बनाना है, क्या-क्या सामग्री लगता है, साथ ही कैसे आपको इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है दोस्तों ये थे फ़ायदे कामदेव चूर्ण को इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपको क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलती है। साथ ही उन लोगों के लिए ये बेस्ट है जो लोग अगर धातु पौष्टिक चूर्ण इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं या धातु पौष्टिक चूर्ण इस्तेमाल करने से उनके बॉडी में साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं, तो उन तरह के लोग कामदेव चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी घर पर बनाकर कम पैसे खर्च कर कर और बिल्कुल आसान तरीका मैं बताऊंगा इसे कैसे आप घर पे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए उसके सामग्री के ऊपर देखते हैं। तो सामग्री जो है आपको पांच तरह की जो है जड़ी बूटियां लेनी होती हैं, जो कि आपके किराने स्टोर या पंसारी स्टोर या आयुर्वेद स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, कौन-कौन सी जड़ी बूटियां हैं नोट की गई हैं। तो सबसे पहले आपको लेना होता है दोस्तों 100 ग्राम कौंच के बीज, जो कि बिना छिलके का लेना होता है। और दूसरी जो सामग्री लेनी होती है 200 ग्राम सफ़ेद मूसली, ये भी आसानी से मिल जाता है। तीसरी सामग्री की बात करें तो 400 ग्राम आपको मखाने की बीज लेना है। चौथी सामग्री की बात करें तो 400 ग्राम आपको लेना है ताल मखाना लेना है। और पांचवें सामग्री की बात करें तो 500 ग्राम आपको मिश्री लेना है। आप चाहें तो इसके आधे क्वांटिटी भी ले सकते हैं। ये जो मैं क्वांटिटी बता रहा हूँ, अगर आप बना लेते हैं इतने करीब दो डेढ़ या दो किलो ये पूरा होता है तैयार जड़ी बूटी, अगर बना लेते हैं तो 45 से 50 दिन या 60 दिन चलता है, जो कि लंबा चलता है। अगर आपको कम दिन का बनाना है तो इस क्वांटिटी को सिर्फ आप आधा कर लीजिए, आपका कम दिन का बन जाएगा। दोस्तों इसे क्या करना है, ये सारी चीज़ें आप ले लेते हैं तो कौंच के बीज आपको बिना छिलके के लेनी है, बाकी चीज़ें जो मैंने लिखा है इसी तरह से आपको ले लेना है। और इसे क्या करना है, पहले मिश्री को अच्छी तरह से आप छोटे छोटे टुकड़े कर लें, उसके बाद मिक्सी में पीस लें, बारीक पाउडर बनाकर उसे किनारे रख लें। फिर उसके बाद आपको एक एक चीज़ कर, जो चीज़ें हैं इन्हें बारीक पीस लेना है। पीसने के बाद आपको क्या करना है, एक छोटे से डब्बे में ये चारों चीज़ें डाल देनी है। उसके बाद आपको 500 ग्राम जो मिश्री आपने पीसा है उसे भी अच्छी तरह से मिला देना है। मिलाने के बाद उस डब्बे को बंद कर देना है, टाइट एयर एयर टाइट कर देना है ताकि उसमें हवा ना लगे। अब बात कर लेते हैं इस आ, कामदेव जो चूर्ण बनकर तैयार हुआ है इसे कैसे आपको इस्तेमाल करना है। तो इस इस्तेमाल करने का जो है सबसे आसान तरीका मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये नुस्खा उनके लिए है जो डायबिटीज़ के पेशेंट नहीं हैं, वही लोग इस नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जो लोग डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो इसमें मिश्री डाला गया है, मिश्री थोड़ा बहुत मीठा होता है तो उनके शुगर लेवल बढ़ सकते हैं, इसलिए डायबिटीज़ के पेशेंट इसका इस्तेमाल ना करें तो बेहतर रहेगा। इस्तेमाल कैसे करना है आपको, तीन से छः ग्राम आपको सुबह शाम गाय या भैंस के दूध से लेना है। तीन ग्राम यानी कि तीन से छः ग्राम यानी कि एक से डेढ़ चम्मच ये पाउडर होता है। सुबह शाम आपको खाना खाने के आधे घंटे बाद भैंस या गाय के गुनगुने दूध से लेना है। आप इसे एक महीने, दो महीने, तीन महीने कंटिन्यू इस्तेमाल कर सकते हैं जब तक कि आपकी समस्या ठीक नहीं हो जाती। और दोस्तों बिल्कुल नेचुरल ये तरीका है कामदेव चूर्ण बनाने का। इसके इस्तेमाल से आपके बॉडी पे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। दोस्तों एक बार आप चाहें तो इसमें जो डाली गई सामग्री है उसके साइड स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, साथ ही फ़ायदे का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इस तरह करके अगर आप इस नुस्खे को घर पे बना लेते हैं तो आपको कहीं भी किसी वैद्य या हकीम या डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। घर पर ही बनाकर आप अपनी ओन दुर्बलताओं दुर्बलता को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, वो भी हमेशा के लिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये नुस्खे वाला वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो ज़रूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें ताकि उनको भी इस नुस्खे से फ़ायदा मिले। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें सब्सक्राइब, ताकि इस तरह की वीडियो कोई मिस ना हो सके।